इस साल के अंत में Rajasthan में विधानसभा चुनाव है, जिसको लेकर के तमाम पार्टियां तैयारियों में जुट गई हैं। Congress एक तरफ जहां नई नई योजनाएं लाकर Rajasthan की जनता को लुभाने की कोशिश कर रही है, तो वहीं BJP दूसरी ओर parivartan yatra निकाली। parivartan yatra में BJP की यही कोशिश रही कि वो लोगों से जुड़े, लोगों से इंटरैक्ट करे, फेस टू फेस इंटरैक्शन हो, जिससे कि लोगों की बातें वो समझ पाएं, लोग उनसे जुड़ पाएं। अब जिस तरीके से Rajasthan में तैयारियां चल रही हैं उसको देखकर ये साफ समझ में आ रहा है कि Rajasthan की जो सियासी गर्मी है वो आ, सियासी पारा जो है आ, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। एक तरफ जहां BJP तमाम कोशिशों में जुटी है, तो वहीं Congress का यही कहना है कि जीत Congress की ही होने वाली है। आपको बता दें कि Sachin Pilot, जो कि Congress से Rajasthan में पूर्व उप मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन अभी Congress में उनका कोई भी पद नहीं है। आपको बता दें Rajasthan Congress में भी Sachin Pilot का कोई पद नहीं है। यहाँ तक कि Sachin Pilot का उस पोस्टर में फोटो तक नहीं था जिसमें जब राहुल गांधी और Congress के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे Rajasthan पहुंचे थे तो उनके स्वागत के लिए जो पोस्टर बना था Congress कार्यालय में लगा था, उस पोस्टर में सभी दिग्गज नेताओं की तस्वीर थी। Ashok Gehlot की तस्वीर थी जो कि Rajasthan के मुख्यमंत्री है, राहुल गांधी की तस्वीर थी और सभी दिग्गज नेताओं की तस्वीर थी, लेकिन उस पोस्टर में से Sachin Pilot नादारद थे, Sachin Pilot की तस्वीर नहीं। ये भी एक बहुत बड़ा मुद्दा खड़ा कर रहा है Rajasthan की सियासत में। लेकिन इसके बावजूद भी Sachin Pilot के जो सुर हैं वो Congress को लेकर के अच्छे हैं। आपको बता दें कि Sachin Pilot ने जब जनता को संबोधित करते हुए कहा कि मैं राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में रहते हुए काम करना चाहता हूं और हम उन्हीं के नेतृत्व में रहते हुए काम कर रहे हैं और मुझे पूर्ण विश्वास है कि उनके नेतृत्व में रहते हुए हम वापस से सरकार बनाने वाले। और उन्होंने साथ ही साथ BJP पर तंज भी कसा है, BJP पर उन्होंने निशाना साधा है और कहा है कि एक तरफ जहां मैं ये देख रहा हूं कि फिर से हमारी सरकार बनने वाली है, Rajasthan की जो परंपरा चली आ रही है तीस सालों से कि सरकार रिपीट नहीं होने देने की, वो परंपरा भी टूटने वाली है, क्योंकि इस बार फिर Rajasthan में Congress सरकार आने वाला है। कि पहले भी Congress थी और अभी भी फिर से Rajasthan की जनता Congress पर यकीन कर रही है और Rajasthan में Congress ही आने वाला है। ये बात कहने के बाद Sachin Pilot ने ये भी कहा कि और मैं BJP की रैलियां भी देख रहा हूं जिसमें कुर्सियां खाली हैं। BJP जब BJP जब अपने कार्यक्रम आयोजित कर रही है उसमें कुर्सियां खाली है, उसमें लोग नहीं नजर आ रही, BJP की बात सुनने के लिए कोई नहीं मान रहा, BJP की सुनना अब कोई नहीं चाह रहा। ये साफ दर्शा रहा है कि BJP का वक्त अब खत्म हो रहा है, अब Congress जीतने वाली है और जितने भी अन्य पांच राज्यों में चुनाव है, ना ही सिर्फ Rajasthan बल्कि अन्य पांच राज्यों में भी BJP हारने वाली है और Congress जीत हासिल करने वाली है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि ना ही सिर्फ विधानसभा चुनाव बल्कि लोकसभा चुनाव में भी हम एकजुटता के साथ चुनाव लड़ने वाले हैं और एनडीए अलायंस को हरा करके इंडिया अलायंस को जीत आप सभी को दिलवानी है और इंडिया अलायंस ही जीत हासिल करेगा। और साथ ही साथ उन्होंने राहुल गांधी से ये विश्वास भी जताया है, मल्लिकार्जुन खड़गे से विश्वास जताया है कि इस बार फिर से जीत Rajasthan में Congress की ही होनी है और Rajasthan में जो तीस साल की परंपरा है वो टूटने वाली है। और साथ ही साथ Sachin Pilot ने ये साफ कर दिया है कि BJP की कोई नहीं सुनना चाहता, BJP की जो सभाएं होती है उसमें कुर्सियां तक भरी नहीं होती, कुर्सियां भी खाली रहती हैं। इससे ये साफ दिख रहा है कि BJP अब कट BJP जीतने नहीं वाली है चुनाव, BJP को हार का सामना करना पड़ेगा और जीत Congress की ही होगी। अब ऐसे में BJP क्या कहती नजर आती है, ये काफी दिलचस्प होने वाला है। और आप क्या सोचते हैं Sachin Pilot के इस बयान पर, हमें कमेंट सेक्शन में आकर जरूर।